हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूं दोस्तों एक बार फिर से मैं आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज आपके लिए कोई Result अपडेट नहीं, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं, आज मैं केवल आपके लिए लेकर के आया हूं केवल Indian Air Force group C skill test यानी फिजिकल टेस्ट में क्या कराया जाता है, डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड्स का दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे। मैं आपके सभी ट्रेड्स जैसे M T S, housekeeping staff, mess staff, L D C, C M T D, fireman, cook, typist, store keeper, store superintendent, clerk, clerk, laundryman और जो भी ट्रेड्स है आपके सभी ट्रेड्स के बारे में आपको सटीक जानकारी दूंगा कि skill test और फिजिकल टेस्ट में क्या-क्या करवाया जाता है, जिससे दोस्त आप अपने skill test में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हो, आप अच्छे से अच्छे मार्क्स को स्कोर कर सकते हो। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको आगे आने वाले जितने भी अपडेट्स हो Indian Air Force group C का रिगार्डिंग सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बात करते हैं। सबसे पहले देखते हैं दोस्तों कि हमारा कौन से ट्रेड के बारे में जानकारी लेनी है। तो यहाँ पे आप मेरे स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हो कि सबसे पहले दोस्तों हम जानेंगे MTS ट्रेड के बारे में, यानी जिन भी लोगों का MTS ट्रेड का उन्होंने रिटन एग्जामिनेशन दिया था, उनका रिटन एग्जामिनेशन क्लियर हो चुका है, तो उनके MTS के ट्रेड टेस्ट यानी कि skill test में क्या कराया जाता है Indian Air Force group C का। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हो कि चार पॉइंट्स दिए गए हैं, इसमें कुछ कुछ लिखा है, तो इसको चलिए मैं आपको इलेबोरेट करता हूँ, समझाता हूँ कि इसमें क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो आपका काम हो ये ग्रास कटिंग का होगा, यानी आप जब रिपोर्ट करोगे जिस भी एयरफोर्स स्टेशन पे, पूरे भारत में आपने कहीं भी अप्लाई किया है, जैसे ही आप रिपोर्ट करोगे तो वहाँ पे आपसे ग्रास कटिंग कराई जाएगी। यानी मान लो कि आपको पाँच या छः के ग्रुप पे बांट दिया जाएगा। जैसे अगर मान लो कि दस स्टूडेंट्स हैं तो उनको तीन तीन के ग्रुप में बांट दिया जाएगा, ठीक है। और उनसे फिर क्या कराया जाएगा, तो तीन स्टूडेंट्स को बोला जाएगा कि आपको ये पर्टिकुलर एरिया का ग्रास जो है उसको साफ कर देना है, यानी काट देना है, ठीक है। कुछ और स्टूडेंट से बोला जाएगा कि आपको इस एरिया का ग्रास वगैरह है जो उसको कटिंग कर देना है। तो मतलब डिफरेंट डिफरेंट स्टूडेंट्स से डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप से डिफरेंट डिफरेंट वर्क कराया जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों बेसिक काम आता है आपका क्लीनिंग। जैसे आपसे क्लीनिंग करवाई जाएगी, किसी पर्टिकुलर एरिया को दे दिया गया, उसको बोला गया कि इसको साफ करो, ठीक है। इसमें ना केवल आपके घर के अंदर के, घर के बाहर के, बल्कि घर के अंदर के भी, जैसे अगर मान लो कोई ऑफिस वगैरह हो गया, वहाँ पे आपको क्लीनिंग का काम जैसे झाड़ू पोछा वगैरह का काम कराया जा सकता है आपसे, या फिर कहीं आपसे कुछ और जैसे किसी चीज़ को क्लीन करना है या फिर साफ़ करने वाला जैसा काम कराया जा सकता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपसे हो सकता है कि बैग कैरिंग का काम करवा लीजिए, क्योंकि दोस्तों ये जितने भी इन्फॉर्मेशन मैं दे रहा हूँ रिसेंट में, यानी साल 2021 में जितने भी ट्रेड टेस्ट हुए हैं उनके सिलेक्टेड स्टूडेंट्स से ये इन्फॉर्मेशन ली गई है, ठीक है। तो बैग कैरिंग में आपका क्या होता है कि बैग कैरिंग में आपको मान लो कि ट्वेंटी के जी का एक बैग होता है, उसको बोला जाएगा कि आपको इस जगह से लेकर के इस जगह तक जाना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका जो काम होता है ये होता है एरिया क्लीनिंग का। अब एरिया क्लीनिंग में क्या मैंने बताया आपको, जैसा कि एरिया क्लीनिंग के अंदर अंदर आपको जो भी वर्क्स आ जाते हैं, जैसे किसी पार्टिकुलर एरिया को क्लीन करना हो गया, उसको साफ़ करना हो गया, या फिर किसी ऑफिस को साफ़ करने वाला काम जो है आपसे कराया जा सकता है। तो MTS का दोस्तों बेसिकली यही काम कराया जाता है आपके skill test में, इससे ज़्यादा आपका कुछ नहीं होता है। बात रहा रनिंग का कि रनिंग होती है या नहीं, तो रनिंग नहीं होती है। हालांकि अभी फ़िलहाल में किसी किसी एयरफोर्स स्टेशन ने आपके 800 मीटर की रनिंग को कराया था, उनके लिए 4 से 5 मिनट का टाइम दिया गया था, ठीक है।
तो आपको 800 मीटर की रनिंग हो सकती है मुश्किल से, लेकिन आपको एक बार प्रिपेयर कर लेना है कि हाँ हमको फिट रहना है फिजिकली, तो आप दोस्त 800 मीटर की रनिंग आराम से क्रॉस कर लोगे अगर होती है तो। लेकिन फिलहाल 100 में से 99 परसेंट एयरफोर्स स्टेशन पे यही आपके पैटर्न को फॉलो किया जाता है, यानी वहाँ पे कोई रनिंग आपकी नहीं होती है ट्रेड MTS के लिए, ठीक है। अब नेक्स्ट ट्रेड के बारे में दोस्तों बात कर लेते हैं। तो दूसरा ट्रेड है आपका MESS STAFF. तो यहाँ पे MESS STAFF का क्या काम होता है, MESS STAFF का क्या skill test में करवाया जाता है। तो सबसे पहले चीज़ की जो MESS STAFF के सिलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं जिनका रिटन एग्जामिनेशन क्लियर हो चुका है, उनका पहला काम होता है कि जब वो मेस में रिपोर्ट करेंगे तो उनको मेस में ले जाया जाएगा, ठीक है। मेस में जाने के बाद उनसे गैस स्टोव वगैरह साफ करवाई जाएगी, जैसा कि यहाँ पर मेंशन किया गया है। उसके बाद उनका जो काम होगा वो हेल्प करना होगा कुक का। जो कुक होगा उनका काम है MESS STAFF का कि उसको हेल्प करना। जैसे अगर मान लो पानी लाना हो गया, सब्जी वगैरह काट देना हो गया, मतलब जो भी काम एक असिस्ट करना हम कह सकते हैं कुक का, ये उनसे काम कराया जाएगा कि मीन्स कि आप कुक को कैसे हेल्प कर सकते हो। आप जब जाओगे ट्रेड टेस्ट देने आपका, तो आपका जैसे अगर मान लो कोई कुक है तो उसको किसी कुक ट्रेड का उसी दिन skill test है, तो आपको बोला जाएगा कि इस कुक के साथ में आपको रहना है, मतलब दो ग्रुप बना दिया जाएगा, एक आपका एक आपके कुक का, ठीक है। और दोनों के साथ आपको बोला जाएगा कि आप लोग इस पर्टिकुलर वर्क को कीजिए या फिर इस पर्टिकुलर चीज़ को बनाइए, तो उसमें आपको जो है असिस्ट करना होगा अपने जो सीनियर है यानी कुक जो है उसको, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप जब ट्रेड टेस्ट देने जाओगे MESS STAFF का, तो वहाँ पे आपको वॉशिंग यानी बर्तन वगैरह से आपसे धुलवाए जा सकते हैं, ठीक है। ये हो चुका है, बर्तन वगैरह आपसे धुलवाए जाएंगे, आ, कोई चीज़ क्लीन कराया जाएगा किचन के अंदर। उसके बाद क्लीनिंग मेस, अब मेस के झाड़ू पोछा का भी काम आपसे कराया जा सकता है। तो मतलब MESS STAFF में बेसिकली यही काम आपके होते हैं skill test के अंदर अंदर। जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं, जो भी skill test दे करके आए हैं, अगर वो वीडियो देख रहे होंगे तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आप इस चीज़ को वेरीफाई करेंगे कि हाँ इस तरह के काम होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट ट्रेड के बारे में दोस्तों बात कर लेते हैं हम। तो ट्रेड है आपका कुक, यानी कुक ट्रेड के बारे में जो भी स्टूडेंट्स अप्लाई किए थे उनके लिए अगर उनका रिटर्न एग्जामिनेशन क्लियर हो चुका है तो उनके skill test में क्या होता है। तो दोस्तों जब आप जाओगे देने के लिए तो आपसे कोई खाना बनवाया जा सकता है, ठीक है। खाना कोई आपसे बोला जाएगा कि खीर वगैरह बना करके दिखाओ या फिर कोई रोटी बना करके दिखाओ, तो इस तरह के काम आपसे कराए जा सकते हैं। या फिर आप जाओगे जब ट्रेड टेस्ट देने तो आपके सामने 10 मसाले रख दिए जाएंगे और उसमें से बोला जाएगा कि ये कौन सा मसाला है, ये कौन सी दाल है, तो इस चीज़ को आपको घर से देख करके जाना है। हालांकि दोस्तों जो आपका ट्रेड टेस्ट होता है Indian air force group C का, ये केवल क्वालिफाइंग नेचर का होता है, मतलब इसका कोई मार्क्स आपके ऐड नहीं होता है फाइनल Result में, ठीक है। उसके बाद दोस्तों बेसिक इन्फॉर्मेशन आपकी होनी चाहिए, जो कि आपको अगर कुक के लिए अप्लाई किए हो तो आपके पास बेसिक इन्फॉर्मेशन जैसे कि कौन सा ये मसाला है, कौन सा दाल है, या फिर कैसे चाय बनती है, कैसे रोटी बनता है, कैसे सब्जी बनता है, इस तरह का बेसिक इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। उससे जोड़ा दोस्तों आपसे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि ये मान लो कि अगर चाय बनानी है तो उसमें पहले चाय पत्ती पड़ेगी या फिर चीनी पड़ेगी, ठीक है। तो इस तरह के काम आपके ट्रेड कुक में हो सकता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपसे क्लीनिंग भी करवाया जा सकता है, वहाँ पे क्लीनिंग भी करवाया जाता है। जैसे कि अगर मान लो कि आपका जो गैस स्टोव वगैरह हो गया या फिर जो और भी मेस में क्लीनिंग वगैरह का काम हो गया, ये आपसे करवाया जा सकता है। तो दोस्त आपका कुक ट्रेड के लिए इसी सब चीज़ों के ऊपर आपका कुक का जो ट्रेड टेस्ट रहता है वो बेस्ट रहता है, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं अगले ट्रेड के बारे में, हाउस कीपिंग स्टाफ के बारे में। तो हाउस कीपिंग स्टाफ के ट्रेड टेस्ट में क्या होता है? तो दोस्तों हाउस कीपिंग स्टाफ के ट्रेड टेस्ट में तो इसका नाम ही है आपका हाउस कीपिंग, यानी आपको एक पार्टिकुलर ऑफिस या फिर पार्टिकुलर किसी ऑफिसर के घर को आपको क्लीन वगैरह कैसे रखना है, उसको डेकोरेट कैसे करना है, उसके एरिया को कैसे क्लीन करना है, ये बेसिक आपके वर्क कराए जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपका ग्रास कटिंग, जैसा मैंने बताया कि आपसे ग्रास कटिंग वगैरह कराई जा सकती है। अगर मान लो कोई पार्टिकुलर एरिया में घर के अगल बगल ग्रास वगैरह है तो उसको आपको दो दो के ग्रुप में बांट दिया जाएगा और बोला जाएगा कि इसको पूरा साफ कर दो, ठीक है। क्लीनिंग का काम आपसे कराया जाएगा तो डेफिनेटली आपसे क्लीनिंग का जैसे एक हाउस में जो भी क्लीनिंग वगैरह का काम होता है ये आपसे कराया जाएगा। हाउस को आप कैसे डेकोरेट कर सकते हैं इससे भी जुड़े आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे, या फिर कोई हाउस दे दिया जाएगा या फिर कोई ऑफिस और बोला जाएगा कि इसको अच्छे से डेकोरेट करके हमें आ, इतने देर के अंदर अंदर रिपोर्ट करो, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों आपका एरिया क्लीनिंग, कि आप एरिया क्लीनिंग भी आपसे कराया जा सकता है। जैसे पर्टिकुलर हॉल वगैरह हो गया, उसको बोला जाएगा कि आपको इसको क्लीन कर देना है दस मिनट के अंदर अंदर, ठीक है। चार से पाँच लोगों का आपका ग्रुप होगा। तो हाउस कीपिंग स्टाफ के अंदर बेसिकली इसी तरह के काम कराए जा सकते हैं। और ये भी हो सकता है आपका हाउस कीपिंग स्टाफ के अंदर अंदर स्पेशली कि आपसे बैग कैरिंग वाला भी काम कराया जा सकता है। जैसे मान लो अगर टेन के जी का एक बैग है, बोला जाएगा कि इसको यहाँ से उठा करके यहाँ रख दो। इस तरह के दोस्तों काम जो है आपको कराए जा चुके हैं ट्रेड हाउस कीपिंग स्टाफ के Indian air force group C के अंदर अंदर, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों ट्रेड के बारे में बात कर लेते हैं, FIREMAN ट्रेड के बारे में। तो FIREMAN ट्रेड के बारे में बता दूं आपको कि जो भी स्टूडेंट्स अप्लाई किए थे, अगर उनका skill test हो चुका है, अगर वो वीडियो को देख रहे हैं तो उनको पता होगा कि इस तरह के काम उनसे करवाए गए हैं। तो अगर जिनका होने वाला है तो भी इस चीज़ को देख लेंगे। तो जब आप FIREMAN का ट्रेड टेस्ट देने जाओगे तो वहाँ पे आपको बेसिक नॉलेज होनी ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है आपके FIREMAN के बारे में। जैसे वहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आपका नॉर्मल क्वेश्चंस पूछ सकते हैं कि फायर एग्जिनिस्टर जो आपका होता है बना, उसका प्रयोग हम कब करेंगे, आग लगने के बाद क्या कैसे मतलब हम उसको खोलेंगे, कैसे ओपन करेंगे, और भी जैसे बेसिक नॉलेज आपके पास होनी चाहिए जो कि आप इजीली क्वालिफाई कर लोगे। इसके अंदर दोस्तों आपकी रनिंग हो सकती है, इसके अंदर रनिंग हुई भी है, आपकी 800 मीटर की रनिंग होती है जिसमें आपको पाँच मिनट का टाइम मिलता है, ठीक है। तो 800 मीटर की रनिंग के अंदर अंदर आपको पाँच मिनट का टाइम मिलता है। और वहाँ पे रनिंग केवल इस वजह से होती है क्योंकि आप FIREMAN में जा रहे हो तो अगर कहीं आग लग जाती है तो आपको वहाँ पे फिजिकली फिट रहना होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इसके अंदर डमी टेस्ट हंड्रेड परसेंट होता है। डमी टेस्ट में आपका जो मैंने बताया कि फिफ्टी के जी का या फिर आपका फोर्टी के जी का एक पुतला टाइप का होगा, उसको उठा करके आपको यहाँ से यहाँ रखना है, फिर बैग होगा उसको कैरी करके एक जगह से दूसरे जगह पे रख देना है। अदर वर्क्स भी वहाँ पे कराया जा सकता है, जैसे क्लीनिंग वगैरह का या फिर पाइप फोल्डिंग वगैरह का भी काम दोस्तों आपसे कराया जा सकता है। आप कैसे उसमें से पानी भर सकते हो, आपसे टैंकर में पानी भरवाया जा सकता है, पानी निकलवाया जा सकता है। इस तरह के काम दोस्तों आपका ट्रेड FIREMAN के अंदर अंदर होता है, ठीक है। नेक्स्ट ट्रेड के बारे में दोस्तों हम बात करते हैं तो नेक्स्ट ट्रेड है आपका LDC।
अब LDC के अंदर बस एक काम होता है टाइपिंग टेस्ट का। तो टाइपिंग टेस्ट दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में आता है कि हिंदी में होता है या फिर इंग्लिश में होता है। तो जब आप ट्रेड टेस्ट देने जाते हो तो दोस्तों आपके नोटिफिकेशन में ऐसा कुछ मेंशन नहीं किया गया है कि आपका हिंदी में होगा कि इंग्लिश में होगा। तो जब आप ट्रेड टेस्ट देने जाते हो तो दोस्तों आपका ये हिंदी में भी हो सकता है, इंग्लिश में भी हो सकता है, यानी आपसे वहाँ पे प्रेफरेंस पूछी जाएगी कि आप किसमें देना चाहते हो। अगर आप हिंदी में देना चाहते हो तो आपका थर्टी वर्ड्स होता है, thirty words sorry twenty five words per minute, और इंग्लिश में आपका होता है थर्टी वर्ड्स पर मिनट। ये आपको ध्यान रखना है, यानी हिंदी में आपको ट्वेंटी फाइव वर्ड्स पर मिनट देना है और इंग्लिश में आपको थर्टी वर्ड्स पर मिनट देना है। हिंदी टाइपिस्ट या फिर आप कहें हम LDC के, स्पेशली LDC वालों को, यानी आपको हिंदी के अंदर अंदर ट्वेंटी फाइव वर्ड्स लिखने हैं वन मिनट के अंदर अंदर, और इंग्लिश में बात करूँ तो थर्टी वर्ड्स आपको लिखने हैं वन मिनट, ठीक है। तो आपका LDC का जो टाइपिंग टेस्ट होता है दोस्तों ये बेसिकली इसी के ऊपर बेस्ड रहता है। इसके बाद नेक्स्ट ट्रेड के बारे में हम जानकारी ले लेते हैं। तो अगला ट्रेड है आपका STORE KEEPER का। तो STORE KEEPER का बेसिकली क्या काम होता है, तो STORE KEEPER का दोस्तों बेसिकली जो काम होता है, क्या कराया जाता है उनसे skill test के अंदर अंदर, काम की बात नहीं, skill test के अंदर अंदर क्या होता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपके बेसिक नॉलेज चेक की जाती है, जैसे एक स्टोर को रखने में आप किस तरह से उसको अरेंज कर सकते हो। आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जैसे कि मान लो कि दस बुक्स यहाँ पर रखी गई हैं, उनको बोला जाएगा कि इसको आप कैसे अरेंज करोगे कि ये अच्छी लगे, ठीक है। तो आपको ये चीज़ अरेंज करना होगा वहाँ पे। साथ ही साथ आपको दोस्तों स्टोर में क्लीनिंग का भी काम आपसे कराया जा सकता है। जैसे अगर मान लो कि आप STORE KEEPER के लिए अप्लाई किए गए हो तो स्टोर में आप कैसे एक स्टोर को अच्छा साफ सुथरा रख सकते हो। तो मान लो दस बुक्स हैं, उसको उठा करके एक जगह से दूसरे जगह पर रखना। इसी के साथ दोस्तों अगर आपके अदर वर्क्स होते हैं, जैसे कि अगर मान लो कि आपने STORE KEEPER के लिए स्पेशली अप्लाई किया गया है, तो आपसे कुछ बेसिक नॉलेज होनी चाहिए एक स्टोर के बारे में कि आप कैसे एक स्टोर को हैंडल कर सकते हो। इसी के साथ दोस्तों आपसे कुछ टेक्निकल काम भी कराए जा सकते हैं, जैसे मान लो कि आपको दस बुक्स दे दिए गए और उससे पूछा गया कि ये कि दस बुक्स या फिर कोई दस वेपन्स वगैरह फिर कुछ भी आपको दे दिया जाता है, ठीक है। और वहाँ पे आपसे बोला जाता है कि इन दसों चीज़ों को आपको एक अरेंज वे में रखना है, एक अच्छे से इसको संभाल करके रखना है, तो आप कैसे रखोगे, ठीक है। तो बेसिकली आपके STORE KEEPER के अंदर अंदर कोई रनिंग वगैरह नहीं होती है, यही आपकी होती है, ठीक है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये जितने भी मैंने ट्रेड्स के बारे में बताए हैं तो ये सारे ट्रेड्स के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन क्लियर हो गई होगी। दोस्तों पार्ट टू में, यानी इस वीडियो के आपके skill test के पार्ट टू वीडियो जो कि हाल ही में अपलोड करूंगा मैं रिसेंट में आपके, जिसमें कि और भी जो ट्रेड्स के बारे में इसमें जानकारी नहीं मिल पाई है आपको उस वीडियो में मिल जाएगी, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो इस वजह से मैं आपको इन सारे ट्रेड्स के बारे में इन्फॉर्मेशन दे दिया। दोस्तों आपकी रनिंग, रनिंग के बारे में सबसे बड़ा कन्फ्यूजन होता है। तो रनिंग आपकी बेसिकली कुछ ही चीज़ों में होती है। जैसे मान लो कि आपका जब कुछ एयरफोर्स स्टेशन पर डिपेंड करता है कि अगर उनको रनिंग लेना हुआ तो आपको बेसिकली प्रिपेयर करनी है 800 मीटर के लिए। 800 मीटर से ज़्यादा आपकी रनिंग नहीं होगी विद इन फाइव मिनट्स, ठीक है। तो आपको 800 मिनट, 800 मीटर रनिंग के लिए प्रिपेयर होना है, अगर आप होना चाहते हो तो ठीक है, नहीं तो वैसे बेसिकली बहुत सारे 100 में से 99% आपके air force station running conduct नहीं करवाते हैं। जो करवाते हैं उनके पास 800 मीटर की रनिंग होती है और 5 मिनट उनके लिए टाइम दिया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों ये सारी जानकारी समझ में आ गई होगी। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं इस वीडियो के पार्ट टू में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।